हेलो, नमस्ते जी सभी को। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे और नवरात्रि का पहला दिन है, सब बहुत अच्छे से मना रहे होंगे। और माता रानी देखो कितनी खूबसूरत लग रही हैं। और मैंने कैसे किया है ये सारा decoration और मैंने कैसे पूजा की है, तो वीडियो में देखिए आगे। और मेरी तरफ से आपको नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। वीडियो में एंड तक बने रहिए।
रात को जब मैं decoration करने के लिए ऊपर से फूल माला वगैरह लेके आई तो मुझे लगा प्लांट को देख के कि मंदिर के पास भी एक दो प्लांट होना चाहिए, लेकिन रियल वाले प्लांट रखते हैं तो वो आठ दस दिन में ना थोड़े मरे मरे से हो जाते हैं, क्योंकि आठ दस दिन चौकी उठेगी तो तब तक रखे रहेंगे। तो फिर मेरे दिमाग में ये ऊपर एक डब्बा रखा था, तो एकदम मेरे दिमाग में आया चलो इससे कुछ बनाते हैं। तो फिर मैं डब्बा उठा लाई इन फूलों के साथ ऊपर से। ये दिवाली वाले फूल है जो दिवाली decoration में यूज करती हूँ मैं। ये मेरा जो स्टैंड है फ़ोन का, कैमरे का स्टैंड, उसका डब्बा है, ट्राइपॉड स्टैंड, इसमें आया था वो। तो ये डब्बा मैंने संभाल के रख दिया था। तो अब इसके मैंने बीच में से काट के दो पीस कर लिए हैं। और किसी भी चीज़ के लिए मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है, वरना तो एक छोटा एक बड़ा कट जाता, तो इसलिए मैंने इंची टेप से नाप के ये किए हैं। और ये पेपर जो है चार्ट पेपर, ये प्रिंटेड मिलते हैं, ये भी मेरे पास रखे थे घर में ही। और ये काम मैं रात को कर रही हूँ नवरात्रि से एक दिन पहले। तो इसके नाप का मैंने, मैंने सोचा तो था कि एक में से दोनों पर लग जाएगा, लेकिन लगा नहीं क्योंकि थोड़े बड़े डब्बे थे। और फेविकोल से अगर मैं चिपका दी तो देर से सूखता है, और ये जो होती है ग्लूगन, इससे जल्दी सूख जाता है। ये एकदम ठंडा होने के तुरंत बाद चिपक जाती है। ये लाइट में लगा के तब इससे काम करते हैं। तो ये ग्लूगन की मदद से मैंने ये डब्बे कवर कर लिए हैं इससे अच्छे से। नीचे से तो वैसे हो गया, ऊपर से किनारों से हम इसे कट कर देंगे चारों किनारों में से, और इसको अंदर फोल्ड कर देंगे तो ऊपर के किनारे भी बिल्कुल क्लीन दिखाई देंगे, ऐसा नहीं लगेगा कि इसके अंदर डब्बे हैं। और जो इसमें मैं फ्लावर लगाऊंगी वो भी आर्टिफिशियल है, वो मैंने ऑनलाइन परचेज किए हैं, अभी मंगवाए थे। और देखो कितनी अच्छी किस्मत है, सबसे पहली बार वो माता रानी के दरबार में डेकोरेट होंगे। और ये एक डब्बा बनकर तैयार हो गया, ये दूसरा भी। तो आप इन्हें कहीं भी रख सकते हैं, इसमें कैसे भी फ्लावर लगा दीजिए, कोई नहीं बता सकता कि आपने खुद बनाए हैं। और अब मैं चेंज कर रही हूँ सारे घर की चादरें। और ये सारा काम रात को ही हो रहा था, क्योंकि दिन में कर दो तो फिर उस पर बैठ वगैरह जाते हैं, तो नेक्स्ट डे बिल्कुल फ्रेश मिलेगा जब हम नवरात्रि वाले दिन, बस सुबह सफाई करने रह जाएगा। तो मैंने सबसे पहले पायल के रूम से शुरुआत की है, तो इसकी चादरें बदल दूंगी मैं। तो ये तो हो गया बाहर बैठक में सोफे के कवर, कुशन कवर। अब जब मैं ये चेंज करती हूँ ना तो सारे ही करके करती हूँ एक साथ। और अब तो आदत सी पड़ गई है, जब करते हैं तो इकट्ठा कर देते हैं, इतना ऐसा बर्डन सा नहीं लगता। तो यहाँ पे अभी मैं वाइट कलर के तो कुशन वो लगा दूँगी सोफ़ा कवर, और इस पर मैं ब्लू कलर के ये इस तरह बनी हुई है गुजरी कुशन्स पे, ये वाले मैं लगा रही हूँ, ये सुंदर लग रहे हैं। वाइट कलर के सोफ़ा कवर के साथ ये बहुत अच्छे जाते हैं, तो मैंने ये वाले यहाँ पे लगा दिए हैं। और तब तक मैंने पायल को बोल दिया था कि आप बैठक के उतार लो, और हम दोनों अब माँ बेटी बैठक के लगा देंगे। और ये कुछ तकिए के कवर जो पहले बिछे हुए थे वो थोड़े टाइट हैं, उन्हें निकालने में बड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। और ये तो ठीक हैं, इन्हें तो आराम से चढ़ा लेते हैं। और पायल सारे कवर चढ़ा रही है, तब तक अभय का फ़ोन आ गया था, मैं अभय से बात कर रही हूँ, वीडियो कॉल चल रही है। और पायल को करना पड़ रहा है काम। और त्यौहार इतने अच्छे लगते हैं, जब त्यौहार आते हैं ना तो ऐसा लगता है घर बिल्कुल क्लीन क्लीन हो जाता है। चादरें बदल दो, सोफे कवर बदल दो, सफाई कर दो, तो हर जगह साफ साफ सा नज़र आता है। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं फेस्टिवल, पर यह है अगर सब साथ हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी साफ़ सफाई तो करनी होती है। और ये बैठक बिल्कुल ओके हो गई है। अब बारी आ जाती है मंदिर की। अब ये लास्ट काम है मेरा मंदिर की सफाई, उसके बाद मैं सोऊंगी। तो ये पर्दे भी चेंज करूँगी मैं मंदिर के, और पहले पूरा क्लीन करूँगी क्योंकि दिखता नहीं है लेकिन बहुत गंदा हो जाता है। वाइट है ना तो धूप बत्ती का धुआं, जोत का हल्का हल्का धुआं निकलता है, तो वो हल्का हल्का सनमाइका पर लग जाता है। जब हम इसको क्लीन करते हैं ना तब पता चलता है, जब पानी काला हो जाता है। तो अभी तो मैंने पर्दे भी और नीचे बिछाने वाला कपड़ा भी भगवान जी सब अंदर बिठा दिए हैं, और ये हटा दूंगी। और अब मैंने ले लिया है गर्म पानी सरफ डाल के, और एक गिल्ला कपड़ा लेके पहले अच्छे से सारे में रब कर दूंगी आराम आराम से, ताकि ये स्टिकर्स ना छूटें। और उसके बाद मैं अब साफ पानी ले आई हूँ और कॉटन का कपड़ा ले रखा है मैंने। तो अब पूरा तो नहीं दिखा सकती क्योंकि पूरा दिखाने में तो बहुत लंबी वीडियो हो जाती है। अब मैं ये रेड कपड़ा जो मैंने बनाया है वही वाला बिछा दिया है, और ग्रीन कलर के पर्दे लगा हुए, ये पर्दे भी मैंने खुद बनाए हैं, अब नहीं बनाए, हरियाली तीज पे बनाए थे। अब फूल माला जो मैं ऊपर से लेके आई हूँ ये भी हैंग कर दिया मैंने, और ये ग्रीन वाली माला भी हैंग कर दूँगी इसी पे। ये दिवाली पे लेके आई थी मैं, तो ये मैंने थोड़ी सी ग्रीनरी ऐड करने के लिए, रेड ज़्यादा हो रहा था ना तो थोड़ा सा ग्रीन हो जाएगा, तो उसकी वजह से ये भी मैंने इस पर ऐड कर। मंदिर बिल्कुल साफ़ हो गया, बस भगवान जी बिठाने हैं। अब देख लेते हैं सामग्री। ये बूरा है, ये पीली सरसों, काले तिल, जौ, चावल, कपूर, लौंग, इलायची और पंचमेवे। ये है घी, और ये है शहद। और सामग्री इसमें जिता ली थी मैंने पैकेट ला के। और ये मैं आज एक दिन पहले ही सब तैयार करके रख देती हूँ, क्योंकि फिर ना रोज़ रोज़ दिक्कत होती है मिलाने में। तो ये मैंने इसमें घी डाल लिया और शहद डाल देती हूँ अच्छे से मिक्स करके। और इसको मैं एक इसी डब्बे में भर के रख दूँगी सारी को, और रोज़ के रोज़ कटोरी में निकालेंगे और कर लेंगे। लकड़ियाँ भी मैंने सब तोड़ के छोटे छोटे पीस में करके रख दिए हैं। और ये सारे बर्तन जितने भी मेरे को चाहिएंगे सुबह, सब मैंने चमका के अच्छे से पीताम्बरी से रख दिए हैं। और ये एक मसालदानी में लेके आई हूँ, इसमें मैंने सब चीज़ रख लिया है, लौंग, इलायची, सुपारी, जायफल, हल्दी की गांठ, पंचमेवा, कपूर। तो ये ये खोलेंगे हम, सब चीज़ इसी में मिल जाएंगी मेरे को। और ये मैंने जो तिलक करने के लिए रोली, मोली और हल्दी, चावल सब इसमें रख दिए हैं। इसमें मिस वो है सामग्री और इसमें है पंचमेवा मिश्री और इसमें पतासे रख लिए हैं मैंने। ये सारी तैयारी मैं एक दिन पहले कर लेती हूँ। ये दक्षिणा है भगवान जी के लिए जो रोज़ उन्हें चढ़ेगी। कलावा और जोत की बत्ती, अगरबत्ती, धूप बत्ती। अगरबत्ती ये बिना बांस वाली है। चंदन चावल जो जल में डाल के सूरज, इसमें घी रख दिया है और तेल की बोतल भी रख दिया है, तिल के तेल की। पहले दिन घी की जलेगी जोत, अगले दिन से तेल भी डाल सकते हैं, इच्छा है अपनी। और ये है समरानी कप, जिनसे धूनी देते हैं ना घर में, एक जला के रख देते हैं तो धूनी हल्की हल्की उठती रहती है, इसमें गुग्गल और लोबान भरे रहते हैं। तो ये मैं पूरा पैकेट ले आती हूँ, उसी से धूनी देते हैं। लड्डू गोपाल के सारे कपड़े और उनकी माला वगैरह मैंने बाहर निकाल के रख लिया है, क्योंकि मंदिर के सामने चौकी लग जाएगी, फिर खोलने में दिक्कत होती है। ये सारी किताबें हैं जो मुझे पढ़ने के लिए चाहिएंगी इस बीच में। और इधर ये फ्रूट भी रख दिए हैं, इधर जो बोने का बर्तन भी धो के रख दिया है और इसके अंदर कटोरी में जो थोड़े से भिगो के रख दिए हैं। और ये जोत पर ढकने की जाली। तो मेरा ओके काम हो गया पूरा तैयार। इसमें कलश बनाऊंगी तो इसमें चांदी का टुकड़ा भी डाल दिया एक छोटा सा। ये चौकी और बिछाने वाले कपड़े सब यहाँ रख दिए हैं, सुबह बस नहा के वो करना है। और ये जो मैंने पोट बनाए थे, देखो ये वाले पेड़ मैंने मंगाए हैं ऑनलाइन, तो ये मैंने इसमें तैयार कर रख दिए, सुबह मंदिर के सामने डेकोरेट होंगे। ये देखो सुबह का व्यू है, सात बज रहे हैं लगभग। नहा धो के सारा काम करके, झाड़ू पोछा करके मैं तैयार होगी। सारा काम मैंने सामान यहाँ पर ला के रख लिया, पायल नहा रही है, अब आने वाली है वो भी पूजा के लिए। अब हम पूजा की शुरुआत कर रहे हैं। पूजा देखो बहुत लंबी होती है, लगभग डेढ़ पौने दो घंटे लग जाते हैं सुबह की पूजा में। इसमें ये मेरे पास पीतल का बिल्ला है, इसमें मैं अष्टदल कमल बना लेती हूँ चावलों से और गुलाब की पंखुड़ी रख देती हूँ। और कलश में आम के पत्ते वगैरह रख के, रोली वो चंदन वगैरह डाल के इसके अंदर सुपारी, हल्दी की गांठ, सिक्का, चावल, दूब घास, लौंग का जोड़ा, इलायची सब डाल के उसके ऊपर फिर चावल रख के और ये नारियल रख के कलश स्थापना कर दी। अब जो बो देते हैं तो रेत के ऊपर जो भिगे हुए जो थे ना, वो मैंने ऐसे डाल दिया और हल्का हल्का सा मिक्स करके मैं इसको अच्छे से रख दूँगी और इसको मैं ढक दूँगी, क्योंकि ना ढक के जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं। ढक दूँगी, इस पर भी फूल चढ़ा दूँगी और स्वास्तिक बना दूँगी। देखो पूजा करने का ढंग सबका अलग अलग हो सकता है, क्योंकि सबके यहाँ रीति रिवाज थोड़े से अलग होते हैं और जिसको जितना आता है वो उतना ही करता है। मुझे जितना आता है मैं उतना करती हूँ, बहुतों को मुझसे ज़्यादा आता होगा। अब जोत जैसे प्रज्वलित करते हैं, मैंने वैसे ही जोत उड़ाई क्योंकि कैमरा दूसरे साइड था तो जोत का कवर नहीं हुआ था। अब हम हवन करते हैं, तो आप देखिए।
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते स्वाहा। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते स्वाहा। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते स्वाहा। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। एक दिन की बात है, माता पार्वती ने भगवान शंकर से प्रार्थना की, हे प्रभु, कलयुग में जबकि मनुष्य की आयु कम होगी, धार्मिक समय कार्य दे पाएंगे व्यक्ति अपने सहस्रनाम से छोटा माता के कुछ नामों का कोई ऐसा उपाय स्रोत बताएं जिसका पाठ शीघ्र हो सके, परंतु लघु सहस्रनाम की रचना एक प्रभावशाली पार्वती की इस विनती पर शिव जी ने बहुला बहु प्रेम सर्वानुमानी सम समधानी मदर्पमादिनी मधुकैटभमर्दिनी चंडमुंडनाशिनी सर्व सरदान घातनी सर्वमंत्रमयी सत्ता सर्वरूपधारिणी अनेक सहस्रता अनेक एक सुगंधा ऊपर की ओट की चर्चिका नीचे की ओट की अमृत कला जीवा की सरस्वती देवी रक्षा करे। कुमारी दांतों की चंद्रिका कंठ प्रदेश की त्रिघंटा गले की घाटे की माया तालुकी कामाक्षी ठोड़ी की सर्वमंगला मेरी वाणी की भद्रकाली की ग्रीवा की जलंधरी मेरे गण की रक्षा करे।
पूरी पूजा करने के बाद दुर्गा कवच, अष्टम नाम, अगला स्रोत, सप्तशती का पाठ करते हैं, वही मैं कर रही हूँ। समय याचना भी करते हैं बाद में।
नमो नमो दुर्गे सुखकरणी, नमो नमो अम्बे दुखहरणी, निरंकार है ज्योति तुम्हारी, तीनों लोक फैली उजियारी, शशि ललाट। माता दुर्गा की उपासना अथवा सप्तशती का पाठ करने के पश्चात अंत में अपने ज्ञात अथवा अज्ञात अपराधों तथा पूजा कार्य में कोई भूल चूक रह जाने के लिए माता श्री दुर्गा से इस प्रकार क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए। परमेश्वरी, मेरे द्वारा रात दिन सहस्त्रों अपराध होते रहते हैं, यह मेरी दास है, यो समझकर मेरे उन अपराधों को तुम कृपा पूर्वक क्षमा करना। हे माता।
अम्बे गौरी जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा
अम्बे गौरी अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी।
तुमको निस दिन ध्यावत हरि ब्रह्मा शिव ओम जय अम्बे।
तुमको निस दिन ध्यावत हरि ब्रह्मा शिव ओम जय अम्बे।
कर्पूर गौरम करुणावतारं संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
जंगी
तमेव माता च पिता तमेव, तमेव बन्धु च सखा तमेव, तमेव
सर्वं तमेव तमेव सर्वं मम देव देव, तमेव सर्वं मम देव देव। हे मातेश्वरी, हे मातेश्वरी, हे मातेश्वरी।
आरती हो गई है, माता को दे दी है, पायल ने दे ली है, आप भी ले लीजिए आरती सभी। और आपको बहुत बहुत मुबारक। और माता रानी आपके जीवन में जो भी कष्ट हैं उन्हें दूर करे, आपका घर खुशियों से भर दे, आपका घर धन धान्य से भर दे। मैं माता रानी से यही प्रार्थना करूँगी। और माता रानी से कुछ भी मांगने की ज़रूरत नहीं होती है, जितना हमारे नसीब में वो हमें ऐसे ही दे देती हैं माता रानी। और अगर वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अच्छा बुरा जैसा भी है, बस जैसी हूँ मैं वैसी ही दिखती हूँ, बिल्कुल नेचुरल। तो करते रहिए पूजा, मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। जय माता की, जय माता की।